Hello everyone, कैसे हो? तो आज की जो reading है यह हम करने वाले हैं देखेंगे हम आज के अपने इस reading में कि आखिर वो आपसे क्या कहना चाहते हैं ठीक, reading का topic यही रहेगा कि उनको आपसे कुछ कहना है तो क्या कहना चाहते हैं वो ठीक है? reading का topic यह है तो द्यान रखेगा कि यह reading एक general reading है और collective reading है इस बात का पुड़ा ख्याल रखना है आपको चलिए, छोटी सी reading हम करेंगे देखते हैं कि आपकी जो partner है वो आपसे क्या कहना चाहते हैं प्रीज मुझे guide कीज़े angels, universe and sisters bottom of the deck यह person सबसे पहले कहना चाहते है कि तुम जब से गई हो या गए हो तब से मैं बड़ा उदास उदास रहने लगा हूँ तब से मैं बड़ा परिशार रहने लगा हूँ कहीं बिल्कुल भी मन नहीं लगता कहीं भी मन नहीं लगता जहां बैठता हूँ वहाँ पे स्रिप और स्रिप तुम्हारी याद आती है मैं मायूस हो जाता हूँ, मेरा मन किसी के साथ नहीं लगता मैं कहीं भी रहूँ, हर वक्त तुम मेरे दिल और दिमाग में रहती हो हर वक्त मैं तुम्हें भूल नहीं पाता हूँ, पता नहीं क्यों मैंने ट्राई भी किया कई बार, बढ़ भूल नहीं पाता हूँ नहीं आ रहा है, खुद को कोई आइडिया नहीं है, कि ये सारी चीज़े आखिर क्यों हो रही है मेरे साथ, तुम और मैं जब अलग हुएं, एकदम से मुझे ऐसा फील हुआ कि अब कुछ नहीं बचा है, मैं मायूस, उदास, तुम चली गई या तुम इसे बात नहीं करती हो, तो ऐसा नहीं है कि मैं किसी और से बाते करने लगा हुँ, मैं आज भी तुम से स्रिफ तुम से प्यार करता हूँ मैं आज भी तुम्हारे लिए आसु बहाता हूँ आज भी मैं तुम्हारे लिए रोता हूँ आज भी मेरे दिल में स्रिफ तुम्हारे लिए जगा है स्रिफ और स्रिफ तुम्हारे लिए मैंने तो अपने बुढ़ापे तक का सोचा था तुम्हारे साथ कि मैं अपना बुढ़ापा तुम्हारे साथ जीऊंगा तुम्हारे साथ बस तुम्हारे साथ तुम्हारे साथ ही मैंने जीने मरने की कसमे खाई तुम्हारे साथ जो मेरी अटाइश्मेंट है वो attachment मेरी किसी और के साथ नहीं बन पाएगी, मुझे पता है, और मैं try भी नहीं करता, मुझे try करना बनता भी नहीं है, क्यों try करूं मैं, जब मुझे किसी और के साथ जाना ही नहीं है, मैं स्थरिफ और स्थरिफ तुमसे प्यार करता हूँ तुमसे ही डीप तुमसे ही डीप अटाच रहना जाता हूँ मैं बहुत अपने आपको शांत करने की कोशिश करता हूँ बहुत ज़्यादा अपने आपको कूल करने की कोशिश में लगा रहता हूँ एकदम मैं बहुत ज़्यादा एक बहुत ज़्यादा एक अपने आपको मैं बैलेंस करने के बारे में बहुत ज़्यादा सोचता हूँ बहुत ज़दा बैलेंस करता हूँ मैं अपने आपको अपने आपका मैं फ्यूचर नहीं देख पा रहा तुम्हारे बगर तुम्हारे बगर मेरा कल आगे क्या होगा कल कैसा होगा मेरा मुझे कोई आइडा नहीं लग रहा है मुझे कुछ भी पता नहीं चल रहा है शायद मैंने तुम्हारी वैलू नहीं की तुम्हारी बातों को नहीं समझा तुम्हें नहीं समझा तुम्हारी तुम तक पहुँचने के लिए एक बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो तुमसे बात करने के लिए तरपते होंगे, तरशते होंगे, लेकिन मैं तुम्हारी वैलू नहीं समझ सका, तुम मेरे जिन्दगी में आई, मेरे जिन्दगी में रही, इतने टाइम रही, फिर भी मैं तुम्हारी वैलू नहीं समझ सका, क्यों नहीं समझ सका, मेरे लाइफ में एकदम से stable नहीं हो पाता, तुम को तो लाइफ में भैलेंस था, तुम थी लाइफ में खुशियाँ थै। तुम थी, तो मेरी लाइफ में बहुत सारी चीजیں होती रहती थी, बहुत सारी चीज़े, लेकिन आज, आज तुम नहीं हो मेरी लाइफ में, तो मुझे यहाँ पे कहिना कहिनी लगता है ना, कि मुझे पीछे बैक की बाते बहुत याद आती है, मैं आगे बढ़ने की कोशिश करता भी हो नहीं हो पाता मेरे से, क्योंकि मेरे दिल में रग रग में तुम ही तुम वसी हो, तुम स्रिफ और तुम, मैं तुम से बात करना चाहता हूं, मेरे लाइफ में मेरी लाइफ में तुम इंपॉर्टेंट हो सिर्फ और सिर्फ तुम और कोई इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे लिए मेरी जिंदगी में जो इंपॉर्टेंट है मैंने तुम्हें बता दिया कि हां वो इंपॉर्टेंट है मेरे लिए बस तुम और कोई नहीं बस तुम चाहिए और मुझे कोई नहीं चाहिए तुम मेरी लाइफ में इंपोर्टेंट हो तुम्हारा होना मेरी लाइफ में इंपोर्टेंट है तुम मेरी लाइफ में बहुत वैलू रखती हो बहुत ज़दा value रखती हो मेरी life, मेरी जिंदगी, मेरी खुशिया स्रिफ तुमसे जुड़ी हुई है और तुमसे ही जुड़ करके मैं आगे जो भी है वो करना चाहता हूँ स्रिफ तुमसे जुड़ करके स्रिफ और स्रिफ मेरी बाते, मेरी एनर्जी मेरी फिलिंग्स, मेरी एमोशन हर एक चीज़ मेरी स्रिफ तुमसे जुड़ी हुई है the hand man मैं रुका हुआ साओं एकदम से मैं रुकसा गया हूँ अपने life में मैं अपना future देख रहा हूँ तुमारे साथ लेकिन मैं अपना future उस तरीके से नहीं ला पा रहा हूँ जिस तरीके से शायद मैं तुम्हारे साथ ला पाऊंगा या जिस तरीके से शायद मैं तुम्हारे साथ आ पाऊंगा वो future मुझे नहीं मिल रहा है कहीं नहीं दिख रहा है मुझे कहीं भी नहीं दिख रहा है मुझे अपना future ही dark दिख रहा है तुम्हारे बगर माना मेरे पास options हैं माना मेरे पास मैं किसी और के साथ भी जा सकता हूँ लेकिन यह possible नहीं है मेरे लिए मैं तुम्हें commitment नहीं दे पाता तुम्हें लगता है कि मेरे जिन्देगी में third party है ऐसा नहीं है मैं in or out in or out करता हूँ तो इसका मतलब यह नहीं है कि मैं किसी और के साथ relationship में हूँ ऐसा कुछ नहीं है तुम overthinking करती हो मैं तुम्हारे साथ ही अपने relationship में balance बनाना चाहता हूँ तुम्हारे साथ ही मैं अपना future भी देखता हूँ तुम्हें अगर पता हो तो तुम्हें ये भी पता होगा कि तुम्हारे साथ मुझे कितनी comfortable feel होती है कितना ज़दा मैं तुम्हें आरे साथ comfortable feel करता हूँ, तुम्हें ये बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए, तुम्हारे साथ मेरी bonding कितनी अच्छी है, मैं तुम्हारे साथ तो गूमना चाहता हूँ, यहां वहां, बहुत सारी जगाओं पर जाना चाहता हूँ, तुम् यहां पर तरफ आने के लिए एक दम से रेडी हैं एकदम क्लियर दिख रहा है कि आपके पार्टनर एकदम आपके तरफ आने के लिए बीच और मुझे नजर आ रहे हैं ठीक है तो मुझे यहां पर यही दिख रहा है कि परसन कहना चाहता है कि तुम मेरा वेट करो मैं तुमारी लाइफ में आऊँगा कमिट्मेंट के साथ आऊँगा इस बर आऊँगा तु इतना मेरा भरुसा रखो तुम ठीक है तो ये है आज की रेडिंग, छोटे सी रेडिंग मैंने कहा था आपको, मिलते हैं फिर अगले रेडिंग में, बाब बाई Hello everyone, so आज हम बात करने वाले हैं, ये ब्रेसलिट के बारे में ये जो ब्रेसलिट आप लोग देख रहे हो, ये है black, obsidian and selenite ये ब्रेसलिट है, जिसका combination तयार किया गया है ये ब्रेसलिट का क्या profit है, इसके healing properties क्या है, वो मैं आपको बताने जा रहे हूँ तो यह जो bracelet है सबसे पहले तो इसका जो combination है बहुत ही बहतरीन है बहुत ही बहतरीन तरीके से इसको बनाया गया है यह bracelet जो है आपके root चक्रा को सही करता है यानि की root चक्रा को खोलने में आपके help करता है आपको black energy से जो है यह stone बचाता है जेम स्टोन है ठीके तो यह जो है आपको negative energy से बचाता है protection के लिए है यह protect करता है आपको और यह जो bracelet है आपको एक गजब का अकर्शन आपके अंदर पैदा करता है अकर्शन का मतलब यह है कि attraction आपके तरफ लोग खीचे चले आते हैं इस तरीके का attraction यह जो है bracelet आपके अंदर create करता है आपको पहन करके इसको इतना positive feel होगा इसको इतना अच्छा लगेगा आप खुद को ही अगर जो है देखने की कोशिश करोगे तो आप आपको लगेगा कि अब मेरे अंदर क्या बदला हुआ है यह जो bracelet है इसका बहुत ही अच्छा जो है medical में भी effect देखने को मिलता है बहुत ही अच्छा देखो यह तो सबसे पहले आपके सुन्दर्ता को बढ़ाता है आकर्शन बनाता है आपको negativity से बचाता है आपके blockages को खोलता है ठीक है और यह जो bracelet है यह आपको तुरंत तुरंत असर करता है यह नहीं है कि 6 महीने हो गएं साल बर हो गएं फिर भी कोई result नहीं मिला आपको नहीं इस bracelet की खामी यही है खामी नहीं कह सकते है इसकी कहते हैं कि तारीफ है ना मेरे पास word नहीं है कि मैं उसको बताओं तो यह जो word है यह देखो यह bracelet की खूबी कह रहे हूँ हाँ खूबी खूबी यही है कि यह आपके अंदर गजब का attraction power और जो है आपके अंदर बढ़ाता है ठीक है यह आपके अंदर जो है गुस्से को कम करता है कमजोरी आपकी गलतीों को दिखाने की कोशिश करता है जैसे कि आपके ऊपर कोई जो है ना दोश लगा देता है काम कोई दूसरा करता है और दोश आपके उपर थोप देता है कि आरे तुमने ही तो किया था लेकिन आपने नहीं किया होता है लेकिन दोश शारा आपके उपर आता है तो ये ब्रेसलिट आपकी हेल्प करेगा चीजों को सही दिखाने में, चीजों को सही तरीके से आपको प्रेज़ेट करने में अगर आपको हिच किचा हट भी होती है ना तो यह ब्रेशिट आपको बहुत-बहुत फायदा करेगा ठीक है यह जो है नाकरात्मक सक्तियों को तोड़ता है ठीक है और आपके emotional feelings को ये balance करता है ठीक ये जो bracelet है ये आपके emotions को देखो जहांसे आपको कटना है वहांसे तो कटी लोगे मतलब कि जिसको छोड़ना है उसको छोड़ दोगे तो वो balance करता है ये ठीक ये bracelet healing के लिए बहुत बहुत बहतरीन सा bracelet है और अगर किसी का आप ध्यान आकरशित करना चाहते हो, किसी का भी ध्यान आकरशित करना चाहते हो, या आप चाहते हो जिसे कि आप पाटी में जाते हो, या किसी फंक्शन में जाते हो, या कहीं भी जाते हो, लोग आपको भाव नहीं देते हैं, लोग आपको हलके में लेते है तो उसके लिए ये breast it का आप use कर सकते हो ठीक है ये breast it आपके तरफ लोगों को देखने पे मजबूर कर देगा लोगों का ध्यान आपके तरफ आकरशित करने पे मजबूर कर देगा ठीक है ये breast it की खुबी है ठीक साथ ही साथ आपकी love life में अगर problem चल रही है आप अपने partner को attract करना चाहते हो ठीक है तो उनके लिए भी यूज कर सकते हो या आप जिस भी person को attract करना चाहते हो अपने तरफ चाहते हो कि वो बंदा या बंदी जो भी है वो मेरे तरफ attract हो जाए है ना तो ये इस breast it से किया जा सकता है इतना अच्छा इसका result है ठीक है तो अगर आपके पु आपको अपना relation सही करना है तो आप इस bracelet का यूज कर सकते हो ठीक है ये है 8mm में आपको ये beats जो है आपको 8mm में मिलेंगे ये जो है ऐसे आपको देखने को मिलेगा आपके हाथों के ऊपर ठीक तो अगर आप इसको लेना चाहते हैं दिये गए WhatsApp नमर पे contact कीजे आपको तो ये है आज bracelet की जानकारी मिलते है रीडिंग में